Unacademy. Let's crack it.
नमस्कार दोस्तों, रिसेंटली भारत के एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर Russia गए हुए हैं। उसी दौरान में वो मिले हैं Russia के फॉरेन मिनिस्टर से, और Russia के फॉरेन मिनिस्टर से जब वो मिले तो Russia के फॉरेन मिनिस्टर ने कहा कि Russia अब make in India modern weapon के प्रोडक्शन को लॉन्च करेगा। मतलब अभी तक Russia भारत को डिफेंस का एक्सपोर्ट करता था, अब Russia भारत को डिफेंस एक्सपोर्ट नहीं करेगा बल्कि भारत में ही डिफेंस के सामान बनाएगा। यह किस तरीके से भारत के लिए बेनिफिशियल होगा? Russia ऐसा कर क्यों रहा है? Russia अच्छा वाला एक्सपोर्ट कर रहा था, भारत के अंदर प्रोडक्शन करने क्यों आ रहा है? ये दो बड़े सवाल यहाँ पर उठते हैं जिसे मैं शुभेंद्र सिंह चौहान इस सेशन के अंदर आप लोगों के साथ में डिस्कस करूंगा। बट उसके पहले आप लोग मेरे साथ में साथ टेन टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर जुड़ सकते हो। मेरे क्लास की अपडेट, पीपीटी, पीडीएफ सब कुछ आपको मिल जाता है। इसके अलावा दोस्तों अगर आप लोग को यूपीएससी सीएससी की तैयारी करना है, India के टॉप एजुकेटर से पढ़ना है, तो unacademy की ऑफलाइन क्लासेस खुल चुकी हैं दिल्ली, करोलबाग और मुखर्जी नगर के अंदर। साथ में प्रयागराज के सिविल लाइंस के अंदर भी हमारे सेंटर खुले हुए हैं, आप वहां पर विजिट कर सकते हो, ऑफलाइन क्लासेस अटेंड कर सकते हो। 30 दिसंबर से बैचेस जो है वो शुरू होने वाली है। अगर आपको कुछ भी डाउट है कि इन बैचेस के अंदर कौन टीचर पढ़ाने वाले हैं, इन बैचेस के अंदर क्या फायदा आपको मिलेगा, किस तरीके की टेस्ट सीरीज होंगी, किस तरीके की फीस स्ट्रक्चर होगा, ये सब कुछ आपको जानकारी मिल जाएगी। नीचे मैंने काउंसलिंग फॉर्म दिया हुआ है, उस काउंसलिंग फॉर्म को फिल आउट कर देना, जिसके बाद हमारी टीम जो है वो आपको रीच आउट कर लेगी और आपके सारे डाउट्स को क्लियर कर देगी। ठीक है, तो उस काउंसलिंग फॉर्म को भर देना। इसके अलावा आगे बढ़ने से पहले एक सवाल आप लोगों से पूछना चाहूंगा कि सऊदी अरेबिया और ईरान के बीच में जो पीस डील है वो किसने ब्रोक कराई थी? आपके ऑप्शन है यूएसए, चाइना, India और Russia. सही जवाब आप नीचे कमेंट के अंदर दोगे और जो सही जवाब देगा ना उसके कमेंट के ऊपर मैं हार्ट पिन करूंगा। ठीक है, चलिए दोस्तों समझने का प्रयास करते हैं यहाँ पे हुआ क्या है। देखो Russia दिखाई दे रहा है, पहले Russia Russia नहीं था, पहले Russia यूएसएसआर था, वो भारत का बहुत अच्छा दोस्त था, जिसके कारण से हम लोग खूब डिफेंस यूएसएसआर से लेते थे। मतलब भारत के पास में जितने हथियार थे ना उसका 90% यूएसएसआर से भारत को आता था। 1991 में यूएसएसआर का डिसइंटीग्रेशन हो जाता है, यूएसएसआर टूट जाता है। अब आप खुद सोचो कि एक देश टूट गया है तो उसके इंटरनल लेवल पे किस तरीके के इश्यूज चल रहे होंगे। यूएसएसआर में भी यही हुआ कि यूएसएसआर में से जो Russia निकला वो अपने इंटरनल इश्यूज के अंदर खूब उलझ गया, जिसके कारण से ये डिफेंस को प्रोड्यूस नहीं कर पा रहा था, भारत को दे नहीं पा रहा था। वहीं जो दूसरे डिफेंस के इक्विपमेंट भारत को जो ऑलरेडी दिए हुए थे उसके अंदर कुछ कुछ पार्ट खराब हो रहे थे। हम Russia से कह रहे थे दे दो, तो Russia कह रहा था बन ही नहीं रहा तो कैसे दे दो। ऐसी कंडीशन में भारत के अंदर स्पेयर पार्ट का इशू आ रहा था। तो फिर भारत की बत्ती जली कि यार गड़बड़ हो गई, केवल एक देश के ऊपर डिपेंड नहीं रहना था, दूसरे देशों से भी डिफेंस को इंपोर्ट करते रहना था ताकि इस तरीके के स्पेयर पार्ट के इश्यूज ना आए। जिसके बाद भारत ने अपने डिफेंस के इंपोर्ट को Russia से कम किया, यूएस, फ्रांस और इजरायल जैसे देशों से डिफेंस के इंपोर्ट को बढ़ाया।
हालांकि सिपरी की रिपोर्ट ये बताती है कि आज भी Russia से सबसे ज्यादा डिफेंस को हम लोग इंपोर्ट करते हैं, पर पहले जो 90% था वो कम होकर 45% हो चुका है। फ्रांस, यूएस से हमारे डिफेंस के इंपोर्ट लगातार बढ़ रहे हैं, Russia से कम हो रहे हैं। अब इसके अंदर Russia का क्या नुकसान है? देखो, Russia के हाथ से एक बहुत बड़ा मार्केट छूट रहा है, क्योंकि सिपरी की रिपोर्ट यह भी बताती है कि दुनिया के अंदर सबसे ज्यादा हथियारों को इंपोर्ट करता तो भारत है, और अगर भारत ही Russia से डिफेंस लेना बंद कर रहा है तो Russia का एक बड़ा मार्केट उसके हाथ से छूट रहा है। आज के समय पर Russia डिफेंस के एक्सपोर्ट के मामले में सेकंड नंबर पे है, इसकी पोजीशन इसके हाथ से स्लिप कर रही है, तो इसको चाहिए कि भारत को लुभाए, पहला। वहीं दूसरी तरफ कई सारे नए डिफेंस के एक्सपोर्टर आ रहे हैं। 1991 की कहानी थोड़ी है, अब तो चाइना, फ्रांस, जर्मनी, इटली ऐसे कई सारे देश हथियार बनाने में सक्षम हैं और अच्छे हथियार बना रहे हैं। इवन भारत खुद अब हथियार बनाने का प्रयास कर रहा है, एयरक्राफ्ट कैरियर भारत ने बना लिया है। ऐसी कंडीशन में नए एक्सपोर्टर मार्केट के अंदर आ रहे हैं, जिसके कारण से Russia के लिए कंपटीशन क्रिएट हो रहा है। जब Russia के लिए कंपटीशन क्रिएट हो रहा है तो Russia को कुछ नई चीजें लानी पड़ेगी। इस कारण से Russia ये कहता है कि हम तो टेक्नोलॉजी ट्रांसफर कर देंगे भैया, हम तो ये कर देंगे वो कर देंगे। उसके साथ में अब Russia कह रहा है कि अब हम लोग प्रोडक्शन भी भारत में कर देंगे। इसलिए भारत के अंदर प्रोडक्शन करने के लिए Russia तैयार हो रहा है। इतना ही नहीं, अभी अब देखो Russia यूक्रेन वॉर चल रहा है। Russia यूक्रेन वॉर के चलने की वजह से दो प्रॉब्लम आ रही है। पहली वही स्पेयर पार्ट के इशू की और अपने कमिटमेंट को पूरे ना कर पाने की, ये तो पहला इशू है। दूसरा कि Russia से जो हम लोग सामान ले रहे हैं डिफेंस का, या भविष्य में Russia जो भी सामान हम लोग को देगा तो Russia के ऊपर सैंक्शन लगे हुए हैं। Russia को किस करेंसी में पेमेंट करेंगे उसके इश्यूज क्रिएट हो रहे हैं। तो कोई करेंसी का मामला ही यहां पर नहीं रखना चाह रहा Russia. Russia कह रहा है कि हम तो भारत में ही प्रोड्यूस कर देंगे और भारत में प्रोडक्शन करके भारत से एक्सपोर्ट हो जाएगा, तो सैंक्शन जो है उसको ओवरकम कर जाएंगे। इस कारण से ये भारत के अंदर प्रोड्यूस करना चाह रहे हैं। इवन Russia के अंदर जो लेबर वगैरह वो महंगा है, साइंटिस्ट महंगे हैं, बहुत पैसा लेते हैं वो, भारत के अंदर सस्ता है। ऐसी कंडीशन में भारत के अंदर डिफेंस को प्रोड्यूस करना है तो वो सस्ता पड़ता है एज कंपेयर टू Russia. इस कारण से Russia भारत के अंदर अब प्रोडक्शन करना चाहता है। वहीं दूसरी तरफ बात आती है कि भारत को इससे क्या फायदा है। देखो, भारत डिफेंस के मामले में बहुत एक्टिव कंट्री है। हम लोग एक्टिवली डिफेंस को इंपोर्ट करते हैं, हथियारों को इंपोर्ट करते हैं, और जितना हमारे पास में आज हथियार है उसका 65% हम इंपोर्ट ही कर रहे हैं। अगर Russia भारत के साथ मिलके भारत में ही हथियार बनाने लगेगा तो हम ये थोड़ी कहेंगे कि ये हथियार Russia से आया है, ये तो फिर भारत का हथियार हो गया ना। जैसे Brahmos, Brahmos आपने सुना होगा, आप क्या कहते हो Brahmos किसकी मिसाइल है? भारत की मिसाइल है। जबकि Brahmos भारत और Russia ने जॉइंटली डेवलप की है। हम क्या कह रहे हैं, Brahmos किसकी है? भारत की, क्योंकि प्रोडक्शन भारत में हो रहा है। अगर इसी तरीके से और डिफेंस बनेंगे Russia के साथ में मिलकर भारत के अंदर, तो ऑब्वियसली भारत का डिफेंस का प्रोडक्शन बढ़ेगा। अगर भारत में डिफेंस प्रोड्यूस होने लगेगा तो फिर हम लोगों को बाहर से मंगाना नहीं पड़ेगा, तो वो जो इंपोर्ट बिल है वो कम हो जाएगा। अब जब भारत में डिफेंस बन रहा है तो इससे भारतीयों को भी बड़ा फायदा होने वाला है, क्योंकि भारत में अगर हथियार वगैरह बन रहे हैं तो उन हथियार के अंदर ऐसा तो है नहीं कि मोदी चल जाएंगे और हथियार बना देंगे, भैया लेबर लगेंगे ना हमको, तो लेबर है, साइंटिस्ट है, इन लोगों को वहां पर जॉब मिल पाएगी, इंजीनियरिंग के अंदर नई फील्ड्स क्रिएट होंगी। इतना ही नहीं, आप एक और चीज सोचो कि जब ये सारी चीजें होंगी तो उसकी वजह से आने वाले समय में भारत जो डिफेंस बनाएगा उसको एक्सपोर्ट भी तो कर पाएगा, तो भारत का डिफेंस एक्सपोर्ट भी बढ़ेगा। हमारे साइंटिस्ट नई टेक्नोलॉजी को समझेंगे, अगर Russia के साइंटिस्ट के साथ में मिलकर काम करेंगे, ऐसी कंडीशन में भारत के लिए भी विन विन सिचुएशन होने वाली है। इतना ही नहीं, आप यहां देखना, यहां India है और India जिस जगह पे है ये बहुत ही स्ट्रेटेजिक लोकेशन भी है, क्योंकि ये इंडियन ओशन के बीच में है और साथ में बहुत रिस्की जगह भी है। भारत के दोनों साइड आप देखो, इधर पूरा मिडिल ईस्ट है, इनसिक्योरिटी वाला रीजन, यहाँ पे पायरेसी एक्टिविटी चल रही है, यहाँ पर, अ, इसराइल के अंदर बहुत चल रहा है, यमन के अंदर इंस्टेबिलिटी है, और, और भी कई सारे देशों के अंदर आतंकवादी, आतंकवाद को प्रमोट करा रहा है ईरान, जिसके कारण से इस रीजन के अंदर सिक्योरिटी की आवश्यकता है। वहीं दूसरी तरफ आप ये रीजन देखना, Strait of Malacca, South East Asia वाला, यहां पर भी ये जो देश है इनके पास में बहुत अच्छे हथियार नहीं है, पर इनको चाहिए हथियार, इनको चाहिए सिक्योरिटी, इनको चाहिए कोई इनको सिक्योरिटी प्रोवाइड कर दे। किससे? चाइना से। ऐसी कंडीशन में भारत नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर बन सकता है। मतलब इस रीजन के अंदर भी, इस रीजन के अंदर भी हम लोग सिक्योरिटी दे सकते हैं, हम लोग हथियार सप्लाई कर सकते हैं। जैसे फिलीपींस को रिसेंटली Brahmos मिसाइल जो है वो हम लोगों ने सप्लाई की, वो कब कर पाएगा? जब हम लोग प्रोड्यूस करेंगे, और Make in India को एक बड़ा बूस्ट मिलेगा अगर Russia हमारे साथ में हाथ मिला लेगा तो। तो वो चीज हम लोगों को यहां पर देखने को मिल रही है। ऐसा नहीं है कि भारत ने Russia के साथ में कोई और डिफेंस के सामान बनाए नहीं है या इसके पहले कोई और डिफेंस का सामान भारत के अंदर बना नहीं है। मैंने आपको बताया Brahmos Russia और भारत दोनों साथ में मिलकर बनाई है। इग्ला एस एक मैन पैड है, मतलब आदमी अपने ऐसे रख के अटैक कर सकता है। ये इग्ला एस भी भारत के अंदर बनना शुरू हो चुकी है Russia के साथ में। AK-203 अमेठी के अंदर बनाने की बात ऑलरेडी हो चुकी है, एमओयू वगैरह साइन हो चुका है। इतना ही नहीं, SU-30MKI सुखोई डिजाइन ब्यूरो जो कि Russia की कंपनी है और भारत का हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड, ये दोनों साथ में मिलके एक जॉइंट वेंचर बना के भारत के अंदर डेवलप कर रहा है। जो दर्शाता है भारत और Russia के डिफेंस रिलेशन आपस में बहुत बेहतर हैं और आने वाले समय में और भी ज्यादा बेहतर होने वाले हैं। I hope आप लोगों को इतनी बातें समझ में आई होंगी। इसके अलावा Russia के एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर ने यह भी कहा कि इंटरनेशनल नॉर्थ साउथ कॉरिडोर को बहुत जल्दी इंप्लीमेंट करेगा अब Russia. सन 2000 के अंदर भारत ने ऑलरेडी ईरान के साथ में एग्रीमेंट साइन कर लिया था। उसके बाद में लगभग 14 और देश इंटरनेशनल नॉर्थ साउथ कॉरिडोर के अंदर जुड़ चुके थे, जिसके अंदर ये कॉरिडोर India के मुंबई से शुरू होगा, यहां पर बंदर अब्बास, चबाहर पोर्ट ईरान में, फिर ईरान से यहां पर अजरबैजान, अजरबैजान से कजाकिस्तान और उसके बाद में Russia. इस तरीके की पूरी कनेक्टिविटी Russia और भारत के बीच में बनाने की कोशिश इंटरनेशनल नॉर्थ साउथ कॉरिडोर से की जा रही है। अभी क्या होता है कि भारत को इधर रेड सी से होते हुए से घूम के आना पड़ता है Russia. अब रेड सी के अंदर भी यहाँ पे यमन बैठे हुए हैं, हुतीज बैठे हुए हैं, जिसके कारण से जहाजों के ऊपर खतरा बना हुआ है, तो हम लोग इस रास्ते से भी नहीं जा सकते। अब हम लोग वो केप ऑफ गुड होप को क्रॉस करते हुए जाते हैं, कितना लंबा पड़ता है ये वाला रास्ता, कितना छोटा होगा उसके मुकाबले। एक रास्ता ये भी है इधर वाला, यहाँ सेंट्रल एशिया से होते हुए चल जाओ ना, यहाँ से नहीं जा सकते कि ये वाला रीजन जो है वो पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर है, पाकिस्तान ने इसे ऑक्यूपाई किया हुआ है, इस कारण से डायरेक्ट कनेक्टिविटी सेंट्रल एशिया से नहीं बन पाती है, इसलिए हम लोग इंटरनेशनल नॉर्थ साउथ कॉरिडोर जो है बना रहे हैं। ठीक है, आई होप इतनी बातें आप लोगों को समझ में आई होंगी। लेक्चर अच्छा लगा तो लाइक करना, लेक्चर बहुत अच्छा लगा तो नीचे साथ रिटर्न कमेंट करना। अगर आप लोगों को ऑफलाइन क्लासेस के अंदर जुड़ना है, unacademy के ऑफलाइन सेंटर्स पे विजिट करना है, आप कर सकते हो। बहुत सारे बेनिफिट आप लोगों को इन सेंटर्स के अंदर मिलेंगे। एक बार इस वीडियो को एंड तक देखना, आपको समझ में आएगा मैं क्यों कह रहा हूँ। वन ऑन वन मेंटरशिप है यहाँ पे बच्चों के लिए, लर्नर के लिए डेस्क है, लाइब्रेरी आप यहाँ पे बैठ के पढ़ सकते हो।